हे एवरीवन, तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही टेस्टी और आसान से lunch की रेसिपी। तो आज के इस lunch में हम बनाने वाले हैं रेस्टोरेंट और ढाबा स्टाइल कटहल की बहुत ही अमेजिंग सी सब्ज़ी। इस सब्ज़ी को आप lunch में, डिनर में कभी भी बना सकते हैं और साथ ही साथ ये पूरी, पराठे और रोटी सभी के साथ बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो kathal ki sabji को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे लेके आई हूँ आधा किलो कटहल और सबसे पहले लगाएंगे हम हाथों में बढ़िया से तेल। साथ में ही ना चाकू पे भी आप बढ़िया से सरसों का तेल लगा लें। इससे क्या होगा ना, कटहल बहुत अच्छे से कट जाएगा, चाकू और हाथों पे बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो यहाँ पे ना सबसे पहले ऊपर वाला जो छिलका होता है ना, हार्ड वाला, वो आप अच्छे से इसे निकाल दीजिए और इसके बाद इसके छोटे-छोटे पीस कट कर लीजिए। तो आज का जो ये कटहल है ना, ये जब मैंने मार्केट से मंगाया था तो सब्जी वाले भैया ने ही इसे ऊपर से छील के दे दिया था, तो मुझे इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, बस मुझे इसे काटना ही है। तो यहाँ पे आप इसे अपने मन मुताबिक छोटे या फिर बड़े पीस में कट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर इसमें पके हुए बीज निकलें तब आप उन बीजों के ऊपर की लेयर भी हटा दीजिए, क्योंकि बीजों के ऊपर की जो लेयर होती है वो बहुत हार्ड होती है और वो गलती नहीं है। बट यहाँ पे मैं जो कटहल कट कर रही हूँ ना, उसमें सारे ही बीज कच्चे हैं, इसीलिए मैंने इसे बड़े-बड़े पीस में कट कर लिया है। और कट करने के बाद अब इसे बड़े से बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसके बाद हम दो से तीन बार इसे साफ़ पानी से धो लेंगे। तो वैसे तो कटहल को बनाने के बहुत से तरीके हैं और सभी लोग इसे अपने-अपने तरह से बनाते हैं। आप लोग कटहल किस तरह बनाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि आज की जो ये सब्ज़ी है ना वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। जैसा कि आप रेस्टोरेंट और होटल में जाकर खाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह की बनेगी आज की ये कटहल की टेस्टी सी सब्ज़ी। तो यहाँ पे कटहल को मैंने दो तीन बार धो लिया है और धोने के बाद इसे एक छलनी में रख दिया है, जिससे कि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा ना वो सब निकल जाएगा। उसके बाद हम गैस पे रखेंगे एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे दो ग्लास भर के पानी, थोड़ा सा नमक, साथ में ही थोड़ी सी हल्दी और यहाँ पे तीन चार लौंग और दो काली मिर्च और साथ में ही एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का इसमें डाल देंगे। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे कटहल। अच्छे से सभी को मिक्स कर देंगे और यहाँ पे इसे हम थोड़ा सा स्टीम कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा स्टीम नहीं करना है, बस ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए उसके बाद हम इसकी गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और इधर ले लिए हैं मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज, उन्हें छील कर धो लिया है और इस तरह उन्हें हम लंबाई में कट करेंगे। तो यहाँ पे ना आपको प्याज को लंबा लंबा ही कट करना है, आपको यहाँ पे बारीक बारीक कट नहीं करना है, बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।
अब सारे प्याज को कट करने के बाद हाथों की मदद से ना इस तरह इन्हें खोल देंगे, जिससे कि प्याज के लच्छे बन के तैयार हो जाएंगे। तो प्याज को साइड में रखेंगे और अब हमें लेना है एक ग्राइंडिंग जार और उसमें हम डालेंगे मीडियम साइज़ के दो से तीन टमाटर। साथ में ही यहाँ पे हम डाल देंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पे हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं और उसके बाद ढक्कन लगा के इसे बढ़िया से पीस के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मसाला हमारा जो है बिल्कुल बनके तैयार है। साथ में ही यहाँ पे कटहल भी अच्छे से बॉईल हो गया है। तो अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक छलनी में निकाल लेंगे और पाँच से सात मिनट के लिए इसे साइड में रख देंगे, जितने कि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। और इसे ठंडा करने के बाद अब हमें लेनी है एक दूसरी कढ़ाई और उसमें हम डालेंगे कुकिंग ऑयल। तो यहाँ पे मैंने सरसों के तेल का यूज़ किया है, आप चाहें तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और जैसे ही हमारा तेल अच्छा तेज़ गर्म हो जाएगा उसके बाद हम सारे कटहल को इसमें उठा के डाल देंगे और अलट पलट के ना बढ़िया से इसे फ्राई कर लेंगे। जब तक कि इसका कलर ना चेंज हो जाए तब तक हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है। तो फ्रेंड्स, जब आप एक बार मेरे बताए तरीके से kathal ki sabji बनाएंगे ना तो आप खुद ही देखेंगे कि इसका फ्लेवर कितना ज़्यादा टेस्टी आया है। बिल्कुल आपको यकीन नहीं होगा कि आपने इसे घर पर बनाकर तैयार किया है। बिल्कुल ढाबा और रेस्टोरेंट वाली जो सब्ज़ी होती है ना, बिल्कुल उसी की तरह ये बनके तैयार होगी। फ्राई करने से क्या है, इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। तो आप इसे स्किप बिल्कुल ना करें, कभी भी आप ये रेसिपी ट्राई करें तो इसी तरह बनाएं। तो यहाँ पे तेल काफ़ी ज़्यादा था, फ्राई करने के बाद मैंने उसमें से तेल निकाल दिया है और इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे अब हम। तो खड़े मसालों में मैंने यहाँ पे डाला है आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन और साथ में ही आधा चम्मच मेथी। एक तेज़पात पत्ता ऐड किया है, साथ में ही डाली है थोड़ी सी हींग। और अच्छे से सभी को हम पहले क्रैकल कर लेंगे और उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पे प्याज। और प्याज को यहाँ पे हमें अच्छे से भूनना है जब तक कि इसका कलर ना चेंज हो जाए। तो यहाँ पे साथ में ही ना थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे। तो नमक डालने से क्या होता है, प्याज का कलर बहुत जल्दी चेंज हो जाता है, वो जल्दी से ब्राउन हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट हमारे प्याज का कलर जो है बिल्कुल चेंज हो गया है। तो अब इसके बाद हम इसमें ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच भर के धनिया पाउडर, साथ में ही थोड़ी सी मैंने डाल दी है हल्दी। और उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्ची का पाउडर, साथ में ही कलर के लिए थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। वैसे आप चाहें तो यहाँ पे हल्दी को स्किप कर सकते हैं क्योंकि स्टार्टिंग में हमने हल्दी ऐड की थी, बट यहाँ पे मैंने थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दी है जिससे कि सब्ज़ी का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। अब सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके यहाँ पे एक सेकंड के लिए ही भूनेंगे, ज़्यादा नहीं। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर वाला पेस्ट। अब टमाटर के पेस्ट के साथ, प्याज के साथ और मसालों के साथ सभी को यहाँ पे ग्रेवी को बढ़िया से हमें कुक करना है।
तो ग्रेवी को यहाँ पे आपको टाइम दे के बढ़िया से कुक करना है। बस मसाला आपका जलना नहीं चाहिए। तो यहाँ पे ना थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे, जिसमें हमने कटहल को बॉईल किया था ना, बस वो पानी हम यहाँ पे थोड़ा सा ऐड कर देंगे। और अच्छे से मसाले जब पक जाएँ, अच्छी खुशबू आने लगे, तब उठा के हम इसमें कटहल को ऐड कर देंगे और सारे मसालों के साथ इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे ना थोड़ा सा नमक और ऐड कर देंगे, पर आपको ध्यान रखना है नमक कम ही डालें, ज़्यादा नमक ना ऐड करें, क्योंकि हमने धीरे धीरे करके ना इसमें दो बार पहले ही नमक ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स करके अब ढक्कन लगा के ना मीडियम टू लो फ्लेम पे पाँच से छः मिनट हम इसे बढ़िया से कुक कर लेंगे। और पाँच से छः मिनट में ही हमारी सब्ज़ी जो है बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगी, क्योंकि सब्ज़ी जो है हमारी पहले से ही बॉयल थी, उसके बाद हमने इसे फ्राई किया था, तो कम से कम सिक्सटी परसेंट सब्ज़ी हमारी पहले ही कुक हो चुकी है। और अब इन्हें मसालों के साथ हम बढ़िया से पका लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कटहल की जो हमारी सब्ज़ी है वो बिल्कुल डन है। अब बस लास्ट में हम डाल देंगे इसमें ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, और आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे गरम मसाला ऐड नहीं किया है, क्योंकि थोड़े-थोड़े जब मसाले हम सब्ज़ी में ऐड करते हैं ना तो काफ़ी सारे हो जाते हैं और फिर इसमें हरी मिर्च तीखापन ज़्यादा हो जाता है, जिससे बच्चे खाते नहीं हैं। तो मैंने गरम मसाले को स्किप कर दिया है, आप चाहें तो इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी सब्ज़ी तो बन के बिल्कुल डन है, इसे उठा के साइड में करते हैं और चलिए अब बनाते हैं इसके साथ खाने के लिए बहुत ही टेस्टी से पराठे। तो आटा मैंने पहले ही लगा के रख दिया था, उसके बाद एक बड़ी सी लोई बनाएंगे और एक बड़ी सी रोटी बना के तैयार कर लेंगे। और इस तरह बीच में लगाएंगे तेल, थोड़ा सा ऊपर से आप चाहें तो सूखा आटा लगा सकते हैं, और इस तरह इसे हम स्क्वायर शेप में बना के तैयार कर लेंगे और फटाफट से इसे बेल लेंगे। तो यहाँ पे आप चाहें तो गोल पराठे बना सकते हैं, ट्रायंगल शेप के बना सकते हैं या फिर स्क्वायर शेप के। मुझे पराठे की ये स्क्वायर वाली शेप ज़्यादा पसंद है, इसीलिए मैंने इसे इस शेप में बना के तैयार किया है। और उसके बाद इसे हम आयरन के तवे पे सेक लेंगे। जब नीचे से ये अच्छे कलर में आ जाएगा तब हम इसे पलट देंगे और घी या फिर देसी घी या फिर बटर लगा के आप इसे सेक लीजिए। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा एक पराठा बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। कितना अच्छा इस पे कलर आया है। बस इसी तरह बाकी बचे हुए पराठे भी बना लेंगे और उसके बाद हम अपनी lunch की थाली तैयार करेंगे। तो दोस्तों, आप सभी से यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आ रही हो या फिर पसंद आ गई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जब तक मैंने आपसे रिक्वेस्ट की वीडियो को लाइक करने की, यहाँ पे हमारे दोनों पराठे बन के तैयार हो गए हैं। तो चलिए यहाँ पे अब लगा लेते हैं थाली। तो थाली में आज है बहुत ही टेस्टी अमेजिंग सी kathal ki sabji, साथ में ही है मेरा फेवरेट बूंदी का रायता, और यहाँ पे ना करेले की सब्ज़ी भी है जिसकी रेसिपी मैं आपसे शेयर कर चुकी हूँ। और उसके बाद हम रखेंगे यहाँ पे थोड़ा सा सैलेड। तो अभी गर्मियाँ बहुत हैं और सैलेड ज़रूर खाना चाहिए, तो यहाँ पे आप अपने मनपसंद कोई भी सैलेड रख सकते हैं। साथ में थोड़ा सा नींबू रखा है मैंने, और अब रख लेंगे हम टेस्टी से पराठे। तो यहाँ पे lunch की मेरी प्लेट तो लग गई है फ्रेंड्स, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.